नमस्कार, मैं शालूगा लिया, दोवा तड़का में आपका स्वाकत है, तो आज हम बनाएंगे दाल फराई, इसके लिए हमें क्या चाहिए, यह मैंने दाल लिए एक कटोरी, इसको मैंने उल्रेडी उबाल के रख रखा है, एक कटोरी दाल लिए, इसमें तीन कटोरी पानी दाली है, एक चमच नमक डाला, एक आदी चमच फल्दी पाउडर डाला, और मैंने इसको उबाल लिया है, इसके मैंने तीन सिट्टी लगाई है, दाल उबलके हमारी तयार है, अब हम इसके तड़का लगा देते हैं, इसके लिए हमने एक कडाई लिए, गैस को ओन कर दिय कडाई को गरम होने को तो हमारी कडाई गरम हो चुकी है अब हम इसमें तेल डाल देते हैं तेल में ने तीन चमज डाली है चोटे वाली अब हम इसमें डालेंगे सर्चुन सर्चुन तड़कने लग गई है अब जल डालेंगे जीरा आधी चमज जीरा लिया है आठ दस कलिये लैसुन लिया है यह हमने लैसुन डाल दिया यह मैंने काट के बारिक रख रखा था एक चद्रक का टुकडा इसको भी मैंने बारिक काट लिया है थोड़ी सी हेंग एक ठोठाई चमज हेंग एक दो मैंने प्याज लिये हैं मेडियम साइज के यह मैंने बारिक काट लिये हैं सबसे पहले हम प्याज दालेंगे यह ज़्यादा टाइम देता है गलने के लिए प्याज हमने बारिक काटे हैं कि इनकी कलिया अलग-अलग हो जाए प्याज अपने ब्राउन हमें लग देए हैं अब हम इसमें डाल लेते हैं हरी मिर्ची यह मैंने दो हरी मिर्ची लिये हैं इनको भी बारिक काट लिये हैं अब हम इसमें डालेंगे, एक तमाटर कटा हुआ, तमाटर डालते ही, मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी इसके अंदर, क्यूंकि हमने कुछ नमक डाल में भी डाला हुआ है, लगी है एक दो मिनट, इंडियम गैस पर पकाया है हमने, दो मिनट लगी है इसको, अब हम इसमें डालते हैं थोड़ा सा नमक, एक तोथाई चमच, नमक हमने पहले डाल दिया था, हो ध्यान में रखते हुए, थोड़ा सा एक तोथाई चमच हल्दी पाउडर, ये भी हमने पहले डाल दी थी, एक चमच धनिया पाउडर, एक चमच लाल मिर्ची पाउडर, यह अच्छी तरह मिलते रहेंगे, गैस को मेडियम रखेंगे, हमारा तड़का तयार है, अब हम इसमें जो अपनी उबाली हुई दाल है, वो इसके अंदर डाल देते हैं, देखना कितना सुंदर कलर आया हुआ है, यह ताल डाल देते हैं, थोड़ा आसा इसमें आपन गरम पानी डाल देंगे, यह टाइट लग रही है, इसलिए थोड़ा सा गरम पानी करके डालना है, आदा गिलास के लगभग, इसमें गरम पानी डाल देते हैं, गैस का फ्लेवर हाई कर देते हैं, थोड़ी कस्तूरिम में थी, कस्त के डाल देते हैं इसके अंदर, क्रस्ट कर दी है, यह मैंने, उबालाने तक हाई फ्लेवर रखी, अपने दाल उबल के तैयार हो गई है, गैस में मेडियम कर देते हूं, और थोड़ा सा थैनियां डाल देते हूं, एक मिनट तक और उबलने देंगे, दो मिनट तक अपने उबाल ली पहले, एक मिनट और उबलने देंगे, उबाल आ गए है, हमारी दाल उबल चुकी है, अब हम गैस को बंद कर देते हैं, अब हम लगाएंगे इसमें तड़का, तड़की के लिए क्या चाहिए, दो चोल ली है, छोटे वाली दो चम्मस ली है, अब हम इसको गरम होने देंगे, ये तेल हमारा गरम हो गया है, अब हम इसमें सरसू डाल देंगे, सरसू हमारे तड़कने लग गई है, अब हम इसमें गैस को कम कर देंगे, जीरा डाल देंगे, एक चोथाई चम्मस जीरा डाल दिया, तीन से चार लाल मिर्ची साब्वक, थोड़ इसी कासमेरी मिर्ची, तड़का हमारा बन के तयार हो गया, अब हम इसमें दाल में लगा देते हैं, गैस को बन कर देते हैं, दाल में तड़का लगा देते हैं, लाल मिर्ची डालने से बहुत ही अच्छा कलर आता है, यह देखना कितना अच्छा कलर आया है, हम इसको अपने सारी दाल में मिला देते हैं, देखना बनी है ना हमारी होटल जैसी दाल, एक दम होटल जैसी दाल बनी है, अब अपने प्रोश सकते हैं, गरम-गरम, चावल, दाल, रोटी, दाल और इसके उपर हम अपन धनिया डाल देते हैं, हरा कटा हुआ. यहां हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो शेर करें, लाइक करें और दाल को टेस्ट करके बताएं कि कैसे लगी कमेंट बोक्स में जरूर बताएं.